नेतन्याहू की बौखलाहट देखिए किस तरीके से वो अपने ही सैनिकों को मौत के कुएं में धकेल रहे हैं जबरदस्ती। नमस्कार, मैं BAHUJNA MEDIA और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। हमास ने पूरी रणनीति तैयार की है, उसने किल जोन बना रखा है, जहां जहां जिन जिन इमारतों को ढेर किया जा रहा है, मिसाइल दाग कर जिन इमारतों को मलबे में तब्दील किया जा रहा है, उसी मलबे को किल जोन की तरह इस्तेमाल कर रहा है हमास। और उसी, उसी मौत के मुंह में नेतन्याहू अपने सैनिकों को आगे भेज रहे हैं और सैनिक लगातार हमास के जाल में फंसते जा रहे हैं। सैकड़ों सैनिक जो है वो हमास की कैद में जा चुके हैं। नेतन्याहू का ब-, वो होता है कि अस्पताल के नीचे सुरंग है, सुरंग के नीचे के अंदर विस्फोटक सामान है, लेकिन जब वहां पहुंचते हैं सैनिक तो वहां सुरंग नहीं मिलती, उल्टा वो हमास के कैद में चले जाते हैं। आपको बता दें कि अल-शिफा जो अस्पताल था वहां तक जो सैनिक पहुंचे थी, अब जो है हमास के गिरफ्त में है। 3000 से ज्यादा सैनिक जो है हमास के गिरफ्त में जा चुके हैं। 300 से ज्यादा उसकी, अ, इजरायली टैंकों को बर्बाद कर दिया गया है। 160 ऐसे ठिकाने हैं जिसको हमास ने पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है। हमने आपको बताया था कि किस तरीके से जुगाड़ू हथियार, सस्ते हथियार से इजराइल की जो महंगे मिसाइलों को किस तरीके से बर्बाद कर रहा है हमास, जमीन में रहकर, जमीन से अंदर जमीन दोष होकर, भूमिगत होकर किस तरीके से हमास जो है इजराइल को पूरी तरीके से बर्बाद करने की रणनीति बनाया हुआ है, वो आपको समझना जरूरी है। टीवी पर दिखाया जा रहा है कि आधा गाजा जो है कब्जा कर लिया है इजराइल ने, लेकिन ऐसा नहीं है। अ, गाजा को कब्जा नहीं किया है, बल्कि हमास ने बुलाया है, न्योता देकर बुलाया है, अपने किल जोन तक हमास ने बुलाया है इजरायली सैनिकों को, इजराइल को, क्योंकि उसने पूरी तरीके से बर्बाद करने की ठान ली है। सोचिए, जो नेतन्याहू कहते थे कि हम 2 दिन में युद्ध खत्म कर देंगे, हमास को खत्म कर देंगे, तबाह कर देंगे, ये युद्ध तब तक नहीं रुकेगा जब तक हमास खत्म नहीं हो जाता। अब तक वो कुछ नहीं कर पाए हैं। सवा महीना हो चुका है युद्ध को चलते चलते, लेकिन अब तक कुछ नहीं हो पाया और लगातार हमास लड़ रहा है, मजबूती से लड़ रहा है, लेकिन अभी तक नेतन्याहू हारते हुए नजर आ रहे हैं और कुछ नहीं कर पाए हैं। इजराइल उल्टा फंसता जा रहा है।
हर तरीके से चारों तरफ से अब इज़राइल पर हमले हो रहे हैं। ग्यारह शहरों को भी खाली करा दिया गया है, लेकिन वहां इज़राइल की जनता भी अब दुखी है, परेशान है। अस्सी लाख जनता जो है खतरे में है। नेतन्याहू ने अपने स्वार्थ के लिए अस्सी लाख जनता का, जनता की जान जो है वो दाव पर लगा रखा है। जनता को मौत के मुंह में धकेल रहे हैं, ये उन्हें समझ नहीं आ रहा है। या जानबूझ के नेतन्याहू पागल हो चुके हैं क्या कि वो जानबूझकर जनता को मौत के मुंह में डाल रहे हैं। बता दें कि नेतन्याहू आने वाले समय में सत्ता उनके हाथ से जा रही है, उन्हें पता है इस चीज का, इसलिए वो बॉर्डर पर तनाव बनाकर अंदर जो है देश में चुनाव जीतना चाहते हैं। लेकिन अब वो जो है ये पासा भी उल्टा पड़ता हुआ जा रहा है। वो युद्ध भी हार रहे हैं और सत्ता भी हार रहे हैं, क्योंकि जनता जो है वह गुस्से में है, जनता प्रदर्शन कर रही है और नेतन्याहू की बौखलाहट नजर आ रही है, जिस तरीके से वो अपनी ही जनता को कैद में डाल रहे हैं, अपनी ही जनता, वहां के विपक्ष जो है वो जाग चुका है, वो लगातार विरोध कर रहा है इस चीज का। वो चाहता है कि युद्ध विराम होना चाहिए, जनता चाहती है, पूरी दुनिया चाहती है, देश चाहता है कि युद्ध विराम होना चाहिए, लेकिन नेतन्याहू चाहते हैं कि युद्ध चलता रहना चाहिए। वो लंबी युद्ध के लिए तैयार हैं, जबकि AMERICA जो सबसे बड़ा देश था, जो सबसे बड़ा समर्थक था, वो अब पीछे हट चुका है, क्योंकि खाड़ी देशों ने जो है दबाव बनाया AMERICA पर और अब जो है AMERICA अपना कदम पीछे ले चुका है, क्योंकि खाड़ी देशों ने, ईरान ने आ, मिलकर जो है आ, AMERICA के ठिकानों पर, सैन्य ठिकानों को बर्बाद करना शुरू कर दिया था और AMERICA किसी भी हालत में अपना नुकसान नहीं चाहता, इसलिए AMERICA ने, और वहाँ यहाँ तक कि उसके बिजनेस में भी लॉस होगा, इसलिए वो किसी भी तरीके से अपना नुकसान नहीं चाहता, इसलिए उसने कदम पीछे खींच लिया है। और वहीं दूसरी तरफ हमास के समर्थन में रूस का एक और बड़ा लड़ाका, जिसे चिचनिया कहा जाता है, वो एक बहुत बड़ा लड़ाका है। उसके अगर देखा जाए इतिहास तो बहुत भयानक और खतरनाक लड़ाका है, जो युद्ध जीतने के रिकॉर्ड जो रखता है, वो अब हमास के समर्थन में आ गया है। और पहले से हूती और हिजबुल्लाह तो साथ में थे ही। सोचिए ये लड़ाई किस ओर बढ़ता जा रहा है। इज़राइल को पूरी तरीके से बर्बाद कर देने के लिए ठान लिया है नेतन्याहू ने, क्योंकि उन्हें पता है हमें, हम हार तो रहे ही हैं, हारने के बाद युद्ध भी हारेंगे, सत्ता भी हारेंगे, और हारने के बाद उनके ऊपर जो है मुकदमा दर्ज होगा, जेनोसाइड का मुकदमा दर्ज होगा, उसके बाद उन्हें फांसी दी जाएगी। इसलिए वो चाहते हैं कि मरने से पहले पूरी तरीके से इज़राइल को बर्बाद कर दें, पूरे देश को बर्बाद कर दें, जनता को मौत के घाट उतार दें, सैनिक जो हैं उन्हें मौत के घाट उतार दें, उनके परिवार जो हैं उन्हें मौत के घाट उतार दें। और इस तरीके से नेतन्याहू जो है बौखलाहट उनकी दिख रही है।
वहीं आपको बता दें कि जिस तरीके से हमास ने रणनीति बना रखी है, किल जोन की ओर जो है इजरायली सैनिकों को बुला रही है, उन्हें अस्पताल के बहाने और सुरंग के बहाने उन्हें बुलाया गया किल जोन तक, और अब जो है इजरायली सैनिक कैद में है और अभी भी आगे बढ़ रही है। इजरायली सैनिक अपने मौत के मुंह में आगे बढ़ रही है, क्योंकि नेतन्याहू का ऑर्डर है। और सोचिए, सैनिक वही करता है, सैनिक की टुकड़ी वही करती है जो शासक उन्हें ऑर्डर देता है, जो शासक कहता है। तो जाहिर तौर पर नेतन्याहू जो कह रहे हैं, सैनिक वो कह रहे हैं, कर रहे हैं, जबकि पता है कि हम जानते बूझते अपने सैनिकों को मौत के मुंह में ढकेल रहे हैं। हम कब्जा तो कर नहीं पा रहे हैं, लेकिन उल्टा हमारे ऊपर, क्योंकि अगर कब्जा कर पाते तो ये युद्ध जो है कभी का खत्म हो चुका होता, लेकिन सवा महीने के बाद भी अभी भी युद्ध लगातार जारी है और नेतन्याहू को फांसी की सजा दी जाए इसकी मांग हो रही है। वहां जो किल जोन बना रखा है, जिन इमारतों को वो ढेर कर रहे हैं, उन्हीं इमारतों को किल जोन की तरह तब्दील करके हमास अपने लड़ाई लड़ रहा है। किस तरीके से जमीन के अंदर जाकर, सुरंग के अंदर से वो लगातार इजराइल पर हमले कर रहा है, इजराइल को बर्बाद कर रहा है। जिस तरीके से वो भूमिगत होकर महीनों महीनों तक की लड़ाई के लिए उसने राशन और हथियार इकट्ठा कर रखा है। सोचिए कितना खतरा है इजराइल के लिए, लेकिन ये चीज़ नेतन्याहू को समझ नहीं आ रहा है। अपने साथ साथ जो है वो पूरी जनता की जान पर तुले हुए हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि हम तो जा रहे हैं, पूरी देश को बर्बाद करके जाएंगे। और जनता भी ये चीज़ समझ चुकी है। अरब देशों ने उसी तरीके से दबाव बना रखा है, चारों तरफ से घेर लिया है और लगातार मांग कर रहे हैं कि युद्ध विराम करो, वरना हम पूरी तरीके से इजराइल को बर्बाद कर देंगे। आने वाले समय में युद्ध विराम होता है या क्या कुछ होता है, नेतन्याहू की बौखलाहट कहाँ जाकर खत्म होती है, क्या वो पूरे देश को बर्बाद करके ही मानेंगे, क्या कुछ होता है, हमें आप इस पूरे बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। धन्यवाद।